दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे वे कौन सी पांच गलतियां हैं जिनकी वजह से आपका Back Neck बिल्कुल भी परफेक्ट नहीं बनता है। मैं मैत्री स्वागत करती हूँ दोस्तों आपका आज की वीडियो में। ये वीडियो देखने के बाद आपको कभी भी Back Neck बनाने में प्रॉब्लम नहीं आएगी, आप हंड्रेड परसेंट श्योर हो सकते हैं। ये हमने अपनी कुर्ती या ब्लाउज जिसके लिए भी हो इस तरह से आप कटिंग करते हैं, उसके बाद हम Back Neck की कटिंग करते हैं। सबसे पहली प्रॉब्लम पर बात करते हैं वो कि गले की लंबाई और चौड़ाई कितनी रखें कि जो शोल्डर है बैक और फ्रंट में दोनों में सेम बचे आपका। ये एक मेन प्रॉब्लम है, कई बार ये छोटा रह जाता है पीछे वाला, कई बार आगे वाला छोटा रह जाता है, बट इस ट्रिक को आप आज यूज़ कीजिए। दोस्तों बात करें हैं चौड़ाई की गले की, तो मान लीजिए आपने फ्रंट वाला सामने वाला गला 2.5 यानी कि ढाई इंच रखा हुआ है, तो बैक वाला आपको रखना है इसे दो पॉइंट कम यानी कि 2.25 यानी कि सवा दो इंच तक ही, सिर्फ आपको 2 पॉइंट्स कम करने हैं Back Neck में। मान लीजिए अब की बार हमने गला रख लिया फ्रंट वाला 3 इंच, तो बैक वाला रखेंगे 2 पॉइंट कम यानी कि 2.75 यानी कि पौने तीन इंच। यहाँ पर देखिए हमने अपना शोल्डर रखा हुआ है यानी कि तीरा रखा है 6.5 साढ़े छः इंच। इसके अनुसार हम जो गला रखा था हमने फ्रंट वाला वो 3 इंच लिया था, 3 इंच लिया है तो जो पीछे वाला गला लेंगे इसे 2 पॉइंट कम कर देंगे, 2.75 यहाँ पर आप रख लीजिए और यहाँ पर मार्किंग डाल दीजिए। अब बात करते हैं लंबाई की, तो देखिए इसमें हम बुकरम का इस्तेमाल नहीं करेंगे, तो जितनी लंबाई आपको बनानी है उतना ही आप मार्क कर लीजिए, क्योंकि जितना ऊपर शोल्डर में चली जाएगी तो वो नीचे जब हम पट्टी लगाएंगे तो पट्टी के साथ भी नीचे कुछ पोर्शन stitch होगा, तो वहाँ पर हमारी लंबाई ऑटोमेटिकली ज़्यादा हो जाएगी। तो जितनी लंबाई आपको रेडी करनी है उतनी लंबाई पर ही आपको मार्किंग करनी है। देखिए इस तरह से मार्किंग कर लीजिए। अब यहाँ से बिल्कुल सीधी लाइन लगा दीजिए। इतना सिंपल वे में आपको बताने की कोशिश करते हैं, छोटे-छोटे पॉइंट्स को भी देखिए कितनी डिटेल में बताएंगे। जितना ऊपर से लिया था इतना ही यहाँ नीचे से ले लीजिए। अब इसको भी एक स्ट्रेट लाइन बना दीजिए। देखिए इस तरह से ये हो गया हमारा, इस तरह से आपका बनना चाहिए। अब सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है गोलाई कैसे डालें। देखिए जब हम मोस्टली जो डालते हैं वो डालते हैं 1 इंच पर, लेकिन 1 इंच पर ये डीप हो जाता है, ये अच्छा नहीं बनेगा आपका। तो आप सबसे पहले यहाँ कोने से लीजिए, बिल्कुल यहाँ ध्यान रखिए बिल्कुल कोने से लीजिए और 1.25 इंच यानी कि सवा एक इंच पर आपको डालना है। इससे होते हुए आपको अच्छी सी शेप बना लेनी है। ये जो आपकी शेप डलेगी वो बिल्कुल परफेक्ट डलेगी और इसमें आपकी बिल्कुल भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी जब आप उरेब पट्टी इस पर लगाएंगे। वो भी आपको लगा करके दिखाएंगे किस तरह से बिल्कुल Perfectly उरेब पट्टी आपको इस पर लगानी है।
देखिए ये हमने काट दिया है इसको। अब आप ओपन करके इसको देख सकते हैं कितनी परफेक्ट शेप यहाँ आई है। देखिए बहुत ही सुंदर ये शेप आई है। और इसके साथ ही आप उरेब पट्टी इसके लिए कैसे बनानी वो देखिए। इस तरह से कोई भी चौकोर कपड़ा ले लीजिए, चौकोर नहीं है जोड़ आ रहे हैं तो पहले ही जोड़ अपने डाल लीजिए, बाद में उरेब पट्टी आप लगाइए। उरेब पट्टी देखिए ये हिस्सा होता है हमारा जो बिल्कुल बायस यानी कि उरेब होता है। कई क्या करते हैं इसको कपड़े को बचाने की इसमें कहीं से भी पट्टियाँ निकाल देते हैं, ऐसे ऐसे कहीं से भी, लेकिन नहीं, ये डायगनली ही निकालनी है आपको। डायगनली इस तरह से देखिए ऐसे खींचनी चाहिए पट्टी, तभी वो परफेक्ट बाईस पट्टी यानी कि उरेब पट्टी होगी। इसकी चौड़ाई के लिए हम मार्क कर सकते हैं और आप इस छोटे से पीस में ही काफ़ी सारी उरेब पट्टियाँ निकाल सकते हैं। देखिए इस तरह से मार्किंग कर लीजिए। अब इसकी चौड़ाई हम रखेंगे टू इंच, टू इंच या फिर वन पॉइंट सेवन फाइव इंच भी रख सकते हैं। अगर आप ब्लाउज़ के लिए बना रहे हैं तो उसमें पट्टी आपकी थोड़ी सी चौड़ाई कम रहेगी। सूट के केस में, कुर्ते के केस में थोड़ी ज़्यादा भी ले सकते हैं। देखिए इस तरह से मार्किंग कर दीजिए। अब जहाँ से हमने मार्किंग की है इसको कैंची की मदद से हम काट लेंगे। तो ये होगी हमारी चौड़ाई। दोस्तों ये तरीके आपको इतना ज़्यादा काम आएंगे। ये एक छोटा सा वीडियो है जिसमें आपको अगर आपने देख लिया ये पूरा तो आपको कभी भी लाइफ में दोबारा से इसके लिए वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये देखिए ये पूरा आपका कट गया है और अब इसको आप खींच कर देखिए, देखिए कितना अच्छे से ये स्ट्रेच होगा, आप देख सकते हैं। लेकिन आपको अगर ज़्यादा बाईस पट्टी की ज़रूरत है, गले की जो चौड़ाई है ज़्यादा है, नीचे तक ज़्यादा है, लंबाई ज़्यादा है, तो इस पट्टी को जस्ट यहाँ रखिए और काट दीजिए। ये देखिए ये सेकंड बायस भी बन गई है हमारी। डीप गले के लिए आपको क्या करना है, इनको आपस में स्टिच कर लेना है। इसको एक दूसरे के ऊपर आपको रखना है और यहाँ से हम स्टिच कर देंगे तो ये लंबी पट्टी बन जाएगी और जो डीप नेक के लिए आप इसको ब्लाउज़ में ईजिली यूज़ कर सकते हैं। अब इसको इस साइड रखकर आप और भी बायस निकाल सकते हैं, जितना चाहें यहाँ पर से आप निकाल सकते हैं। तो हमें जो चौड़ाई लेनी थी, लंबाई लेनी थी वो थोड़ा था क्योंकि जो डीप था कम डीप है हमारा नेक यहाँ पर। और आप इस तरह से एक बार रफली मेजर कर लीजिए। देखिए लंबाई इसकी कंप्लीट है, ज़्यादा ही है। अगर लंबाई कम है तो जोड़ आपको पहले ही डाल लेना है, ठीक है। अब इसको देखिए किस तरह से अपने गले के साथ जोड़ना है। तो पट्टी को इस तरह से डबल फोल्ड कीजिए। ऊपर जो किनारा दिख रहा है हमारा, ये कोना, इसको बाहर निकाल दीजिए। इसके ऊपर आपको इसको रखना है। और दोस्तों हमने जो बैक नेक लिया था वो दो पॉइंट कम लिया था, तो देखिए यहाँ पर लगभग दो पॉइंट के बराबर ये हमने सिलाई डाल दी है। तो ये हमारा फ्रंट वाले के बराबर हो जाएगा। देखिए इस तरह से छोटे-छोटे स्टेप में लीजिए सिलाई को।
इसके साथ देखिए नीचे वाला और ये उरे पट्टी दोनों ही इक्वल होने चाहिए। कई बार नीचे वाला जो होता है वो थोड़ा पीछे रह जाता है अंदर की तरफ, और आप जिसकी वजह से आपकी पट्टी बीच में से उखड़ जाती है। तो छोटे छोटे स्टेप में लें इसको, ये ईज़िली आपकी मुड़ जाएगी जब आप इस पर से सिलाई लगाएंगे। देखिए अब जो एक्स्ट्रा है इसको हम काट देंगे। अब आता है बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट स्टेप और वो है इसमें कट लगाना। अगर आपने इसमें कट नहीं लगाए तो कभी भी आपका गला परफेक्ट बन ही नहीं सकता, क्योंकि जस्ट एक पट्टी का यूज़ किया है और ये अंदर आपका खिंचाव डालेगी। अगर कट नहीं लगाए तो ऑटोमेटिकली वो खिंचाव आपका बाहर की तरफ दिखने लगेगा। अब यहाँ से नाखून की मदद से प्रेस कीजिए इस तरह से। ये भी आपकी फिनिशिंग का एक मोस्ट इम्पोर्टेंट स्टेप है। अगर इस तरह से नाखून की मदद से प्रेस करेंगे तो जो शेप है वो बिल्कुल परफेक्टली निकल करके आपकी आ जाएगी। ये छोटे छोटे स्टेप हैं, इनको ज़रूर फॉलो कीजिएगा। ये देखिए अब आपको क्या करना है, ये जो आपका मार्जिन देखिए ये वाला मार्जिन ये इधर है, इस मार्जिन को आपको बाहर की तरफ यानी कि जो पट्टी थी इसकी तरफ रखते हुए इसके ऊपर से यानी कि बाहर वाली साइड से देखिए यहाँ से आपको किनारे से होते हुए एक सिलाई डालनी है। ये थी हमारी आज की सुपर ट्रिक जो कि आपको कोई भी नहीं बताता। जस्ट पट्टी लगाते हैं और तुरपाई डाल देते हैं और वो आपकी प्रॉब्लम आती है। अगर ये सिलाई आपने लगा दी और अब आप तुरपाई लगाओगे तो देखिए कितना फटाफट से तुरपाई आप लगा पाएंगे। लेकिन ध्यान रखें जो अंदर मार्जिन था उसको आपको पट्टी वाली साइड रखना है। देखिए आप देख सकते हैं आपको नीचे दिखाई दे रहा होगा। तो ये थी आज की हमारी बिल्कुल सुपर ट्रिक और इसको आप ज़रूर से भी ज़रूर फॉलो कीजिए। ये देखिए इसी से आपकी मेन फिनिशिंग आती है और इतनी अच्छी फिनिशिंग से बनाना है तो आप इसको फ्रंट के लिए भी यूज कर सकते हैं। देखिए कितने अच्छे से ये सेट हो गई है बिल्कुल परफेक्टली। अब नेक्स्ट स्टेप होगा इसके ऊपर से आपको प्रेस डालना है। तो प्रेस लगाने के लिए आप सबसे पहले इसको हाथ की मदद से इस तरह से देखिए कितना आसानी से जो गोलाई वाला हिस्सा है वो अपने आप ही जैसे जैसे आप मोड़ेंगे खुद ब खुद ये मुड़ता चला जाएगा। देखिए कितना परफेक्टली ये मुड़ गया है। अब हल्के हाथ से छोटे छोटे स्टेप में इस तरह से लेते हुए इसको प्रेस कर दीजिए अच्छे से। ये देखिए जो नीचे गोलाई वाली साइड होती है ना, यही सबसे मेन प्रॉब्लम देती हैं, बट अब ये आपको प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं देंगे। देखिए फिक्स हो गया है। अब आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप इसके ऊपर से तुरपाई लगा लीजिए और या फिर डायरेक्ट आप सिलाई भी डाल सकते हैं, क्योंकि अब तो सिलाई डालना बहुत आसान हो गया है क्योंकि पट्टी हमारी पूरी तरह से सेट हो चुकी है। जैसे आपकी ये स्टेज आ जाए, देखिए कितनी परफेक्टली ये अटैच हो गई है।
और ये है आपकी इसकी बाहर वाली साइड। ये देखिए यहाँ पर भी आप देख सकते हो, जैसे आप पेस्टिंग वाला गला बनाते हैं ना, उससे भी अच्छी फिनिशिंग आपकी यहाँ पर आ गई है। अब देखिए दोस्तों, इसमें हमें तुरपाई लगानी है। तो तुरपाई के लिए आप क्या करें, देखिए एक उंगली मैंने आगे रखी हुई है, यानी कि जो पट्टी थी हमारी उसको मैंने एक उंगली की मदद से प्रेस किया हुआ है। इससे क्या होगा, आप जितने पोर्शन में तुरपाई लगा रहे हैं ना, वो पोर्शन बिल्कुल स्ट्रेट रहेगा, यानी कि दबा रहेगा और आप इजीली तुरपाई लगा पाएंगे। इस तरह से एक धागे वाली लगेगी तुरपाई हमेशा। देखिए जैसे आपने ये फिक्स कर लिया था पहले ही, तो अब आप तुरपाई लगाएंगे तो जैसे एक स्ट्रेट लाइन में लगाते हैं ना, इतने ही हल्के से तुरपाई आपकी लग जाएगी। मेन दिक्कत आती है यहाँ पर, ये जो गोलाई घूमती है यहाँ पर आती है सबसे मेन दिक्कत। ये छोटी छोटी हैं बातें जो आपके साथ बड़ी डिटेल में हम बताते हैं, क्योंकि एक बार जब आपने डिटेल में सीख लिया तो आपको कभी भी दोबारा से सीखने की ज़रूरत नहीं पड़ती। ये देखिए बिल्कुल हल्के हाथ से इस धागे को खींचें, ज़्यादा इस धागे को नहीं खींचना है। इस तरह से आप तुरपाई लगाएं और सिलाई में भी बिल्कुल परफेक्ट बन जाएगा। सिलाई लगाकर भी यहीं पर इसको फिक्स कर सकते हैं। देखिए गले के आधे हिस्से में हमने तुरपाई लगा दी और आपने देख ही लिया होगा कितने अच्छे से अब तुरपाई हम लगा पा रहे हैं। और ये है फ्रंट वाली साइड इसकी, तो इसको हम पूरे गले में लगा देते हैं यहाँ तक और फिर आप देख सकते हैं कितना अच्छे से यहाँ पर ये सेट हो गया है। दोस्तों मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की है आपको बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन करने की, फिर भी आपको कुछ नहीं समझ आया तो नीचे कमेंट में बता दीजिए क्या प्रॉब्लम आ रही है। अगर पसंद आया है तो प्लीज़ एक में कमेंट ज़रूर करें कैसा लगा आपको ये वीडियो। चैनल पर नए हैं तो वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का बटन दिया हुआ है, उसको दबा लीजिए ज़रूर से ज़रूर, और घंटी वाले बटन को भी प्रेस कर दीजिए। नमस्कार दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।